प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel math Indians में। कक्षा 12 गणित में हमारा पहला चैप्टर चल रहा है sambandh एवं फलन, relations and functions. इस चैप्टर में हम पहले ही दो वीडियो बना चुके हैं। पहले वीडियो में हमने संबंधों के बारे में पढ़ाया था और भाई दूसरे वीडियो में हमने प्रश्नावली 1.1 के प्रश्न संख्या 1 को हल किया था। तो भाई इस वीडियो में हम शुरुआत करेंगे प्रश्नावली 1.1 के प्रश्न नंबर 2 से। अब भाई प्रश्न नंबर 2 क्या कह रहा है कि सिद्ध कीजिए कि वास्तविक संख्याओं के समुच्चय आर में आर बराबर, जो कि हमने भाई यहाँ लिखा हुआ है, हमें यह सिद्ध करना है कि जो हमारा संबंध आर है वह ना तो स्वतुल्य है, ना सममित है और ना ही संक्रामक है। तो अब भाई हमारे पास एक आर है a comma b such that कि ए छोटा है बराबर है बी स्क्वायर से, और भाई हमें यह दिखाना है कि यह वाला संबंध स्वतुल्य, सममित और संक्रामक तीनों ही नहीं है। तो भाई सबसे पहले आप लिख लो, क्या लिखा हुआ है कि ए छोटा है बराबर है बी स्क्वायर। अगर आपको स्वतुल्य करना है तो भाई नियम क्या होता है कि आप दोनों तरफ समान संख्या लिख दो। तो क्या भाई आप ऐसे लिख सकते हो इसको, ए छोटा है बराबर है ए स्क्वायर, तो भाई ये चीज़ संभव नहीं है। ए ए स्क्वायर से छोटा और बराबर नहीं हो सकता है। अगर भाई ऐसा नहीं हो सकता है तो आप यहाँ लिखोगे कि A comma B belongs to R but A comma A doesn't belong to R. भाई ए कामा बी आर में है परंतु ए कामा ए आर में नहीं है, और अगर ऐसा नहीं है तो भाई यहां लिख दो कि आर जो है हमारा स्वतुल्य नहीं है। ठीक है भाई, अगर समान संख्या आर में ना मिल पाए तो स्वतुल्य नहीं होता है। अब आ जाओ सममित पे। सममित में क्या होता है, जस्ट उल्टा हो सकता है या नहीं। जैसे अगर कहीं पे लिखा हो ए छोटा है बराबर है बी स्क्वायर, तो क्या आप इसको ऐसे लिख सकते हो कि भाई बी छोटा है बराबर है ए स्क्वायर? भाई ऐसा हम नहीं लिख सकते हैं, अर्थात ये गलत है। भाई यहाँ पर भी ये गलत था, इस बात को हम यहाँ नहीं लिख सकते हैं। तो भाई ये वाला जो समीकरण है ये गलत है। तो भाई इस बात को ऐसे लिख दो कि ए कामा बी आर में उपस्थित है लेकिन बी कामा ए आर में उपस्थित नहीं होंगे। जस्ट उल्टा जो संख्याएं हैं वह आर में नहीं होंगी, और अगर नहीं होंगी तो जो हमारा आर है वह सममित नहीं होगा। तो भाई यहां लिख देंगे हम कि आर जो है वह सममित नहीं है। अब सीधा आ जाओ आप संक्रामक पे। भाई संक्रामक में हम तीन अवयव लेते हैं हमेशा, ए है बी है तो भाई सी भी ले लो। इस प्रकार से लिखो कि ए छोटा है बराबर है बी स्क्वायर, अगर बी छोटा है बराबर है सी स्क्वायर, तो भाई नियम क्या कहता है कि ए छोटा है बराबर है सी स्क्वायर होना चाहिए। लेकिन भाई ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि ए जो है वह सी स्क्वायर से छोटा और बराबर ही हो। तो भाई यहाँ पे ऐसा ज़रूरी नहीं है। अगर ज़रूरी नहीं है तो इस बात को आप ऐसे लिख दो, ए कामा बी और बी कामा सी अगर आर में उपस्थित हैं तो भाई नियम होता है कि ए कामा सी भी आर में होना चाहिए। अगर ए कामा सी आर में है तो वह संक्रामक संबंध होगा, लेकिन यहाँ है नहीं तो आप क्या लिख दोगे कि आर संक्रामक नहीं है। तो भाई तीनों ही संबंध क्लियर हो गए, आर स्वतुल्य भी नहीं है, आर सममित भी नहीं है और आर संक्रामक भी नहीं है। अब भाई आ जाओ सीधा प्रश्न नंबर तीन पे। कह रहा है कि जांच कीजिए कि क्या समुच्चय, अब हमारे पास एक समुच्चय है, हमने भाई उसे ए मान लिया है, एक दो तीन चार पाँच छः। अब इस समुच्चय के अंतर्गत हमारे पास कोई संबंध है, इस प्रकार से है कि A comma B such that B बराबर ए प्लस वन। अब भाई हमें यह जांच करना है कि क्या यह संबंध स्वतुल्य, सममित और संक्रामक है या नहीं है। तो भाई हमारे पास एक समुच्चय है और एक रिलेशन दिया हुआ है। अब हमें क्या करना है, रिलेशन को भाई रोस्टर विधि में हमें पहले लिखना पड़ेगा। यह समुच्चय निर्माण विधि में लिखा हुआ है। अब भाई लिख लो आर बराबर। अब यहाँ आपको ध्यान देना है कि ए और बी किस प्रकार से हैं कि बी बराबर ए प्लस वन, अर्थात जो हमारा बी है वह ए से एक ज़्यादा होगा और संख्याएं हमें यहीं से छांटनी है। तो भाई लिख लो, अब ए का मान अगर हम एक मान लेंगे तो भाई बी कितना हो जाएगा, दो, एक ज़्यादा। अगर दो लीजिएगा तो भाई तीन हो जाएगा, अगर आप तीन लेंगे तो चार हो जाएगा। ऐसे ही भाई अगर हम ए का मान चार लेंगे तो बी पाँच हो जाएगा और भाई पाँच लेने पर छः हो जाएगा। अब यहाँ ध्यान दीजिए कि हम ए का मान छः नहीं ले सकते हैं, भाई छः लीजिएगा तो बी का मान आ जाएगा सात और यहाँ पर सात कोई अवयव है नहीं। साथ हमारे पास आर क्या आ गया है, एक कामा दो, दो कामा तीन, तीन कामा चार, चार कामा पाँच और भाई पाँच कामा छः। अब हमें इसमें चेक करना है कि यहाँ तीनों ही संबंध हैं या नहीं है। तो सबसे पहले आप आ जाओ स्वतुल्य पर। अब भाई स्वतुल्य में क्या नियम होता है कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, अगर भाई ये सभी अवयव, ये जो हमारे अवयव हैं, अगर ये ए को बिलोंग कर रहे हैं तो भाई छः अवयव हैं और छः के छः अवयव हमारे पास ए में हैं, तो भाई नियम होता है कि एक कामा एक, दो कामा दो, तीन कामा तीन, चार कामा चार, पाँच कामा पाँच और छः कामा छः सभी समान अवयव जोड़े में अगर आर को बिलोंग कर रहे हों तो भाई समझ जाइए कि यह एक स्वतुल्य संबंध होगा। कब होगा भाई? अगर एक से छः तक की संख्याएं समुच्चय में हैं तो एक कामा एक, दो कामा दो, तीन कामा तीन, चार कामा चार, पाँच कामा पाँच और छः कामा छः अगर आर में है तो स्वतुल्य होगा। अब भाई आप आर को चेक कर लो, इसमें से यहाँ कोई भी संख्या नहीं है, और अगर नहीं है तो भाई बिलोंग नहीं कर रहा है, अर्थात आर क्या हो जाएगा, आर स्वतुल्य नहीं है। अब चलते हैं सममित पे। सममित में क्या नियम है, जैसे आप कोई एक चीज उठा लो एक कामा दो, तो यहां लिखोगे एक कामा दो आर को बिलोंग कर रहा है, तो भाई नियम होता है कि दो कामा एक भी आर में होना चाहिए। अगर एक कामा दो है तो दो कामा एक भी होना चाहिए, जबकि आर में दो कामा एक है ही नहीं। एक कामा दो तो है परंतु भाई दो कामा एक नहीं है, और अगर नहीं है तो यहाँ आप लिख दो भाई साफ साफ कि आर जो है वह सममित नहीं होगा। हो गया। अब आ जाओ संक्रामक में। भाई संक्रामक में क्या होता है, आप ऐसे जोड़े ढूंढ लो जहां भाई आखिरी संख्या और पहली संख्या समान हो। जैसे अगर एक कामा दो और दो कामा तीन आर को बिलोंग करते हैं तो आप दो और दो को छोड़ दीजिए, क्या बचेगा एक कामा तीन। अगर आर को बिलोंग कर रहा होगा तो संक्रामक होगा, वरना नहीं होगा। अब एक कामा दो, दो कामा तीन तो आर में है, परंतु भाई एक कामा तीन कहीं भी आर में नहीं है, अर्थात बिलोंग नहीं कर रहा है। और अगर बिलोंग नहीं कर रहा है तो आर जो है हमारा संक्रामक नहीं होगा। तो भाई तीनों ही संबंध क्लियर हो गए। अगर सेम सेम जोड़ा हो जाए तो स्वतुल्य होगा, ऐसा था नहीं तो हमने भाई लिख दिया स्वतुल्य नहीं होगा। अगर जोड़ा उल्टा भी पाया जाए तो सममित होता है। और भाई संक्रामक में ढूंढना होता है कि आखिरी संख्या और पहली संख्या सेम सेम हो तो भाई इनको छोड़ दीजिए और पहली आखिरी को ले लीजिए। अगर ऐसा जोड़ा बन जाए तो संक्रामक होगा। तो यहाँ पर तीनों ही संबंध नहीं है।
अब भाई सीधा आ जाओ प्रश्न नंबर चार पे। कह रहा है कि हमारे पास कोई संबंध है A comma B such that A छोटा है बराबर है बी। अब हमें यहाँ दिखाना है कि यह वाला संबंध स्वतुल्य है, संक्रामक है, परंतु भाई सममित नहीं है। तो भाई शुरू करो। अब क्या मान दिया हुआ है कि ए छोटा है बराबर है बी। तो भाई सबसे पहले आप यही बात लिख लो, ए छोटा है बराबर है बी। अब भाई स्वतुल्य में क्या होता है, संख्याएं सेम करनी होती हैं। इस बात को क्या आप ऐसे लिख सकते हो कि ए छोटा है बराबर है ए? तो भाई हम इस बात को लिख सकते हैं, ए जो है वह ए से छोटा बराबर हो सकता है, भाई बराबर तो हो सकता है। अगर ए और ए ऐसे हम लिख सकते हैं तो यहाँ पे आप लिखोगे कि A comma B belongs to R, then अगर ए कामा ए भी आर को बिलोंग कर रहा है तो, तो भाई क्या हो जाएगा, आर स्वतुल्य है। अगर आप संख्याएं सेम सेम करो और वह वाला संबंध लागू हो जाए तो वह स्वतुल्य होता है। अब भाई सममित पे आ जाओ। सममित में क्या होता है, उल्टा करके लिख सकते हो क्या? अगर लिखा है ए छोटा है बराबर बी, तो भाई बी छोटा है बराबर है ए नहीं हो सकता है, जस्ट उल्टा यहाँ पे आप नहीं लिख सकते हो। सो भाई ये गलत लिखा हुआ है। अगर ये गलत है तो इसको आप ऐसे लिखिए कि A comma B belongs to R but B comma A R को बिलोंग नहीं कर रहा है। ए कामा बी तो है परंतु बी कामा ए आर में नहीं है, और अगर नहीं है तो जो आर है वह सममित नहीं होगा। तो भाई देखा आपने, स्वतुल्य तो हो गया लेकिन सममित नहीं हुआ। अब आ जाओ सीधा संक्रामक पे। ऐसे लिखोगे कि ए छोटा है बराबर है बी और बी छोटा है बराबर है सी। अब ध्यान दीजिएगा, ए बी से छोटा है, बी सी से छोटा है, तो क्या आप इसको ऐसे लिख सकते हो कि जो ए है वह सी से छोटा और बराबर है? तो भाई हम इस बात को लिख सकते हैं, यह बात सत्य है। अगर ये बात सत्य है तो यहाँ आप लिखिए कि ए कामा बी और बी कामा सी अगर आर को बिलोंग करते हैं तो क्या ए कामा सी भी आर को बिलोंग करता है? अगर करता है तो आर कैसा हो जाएगा, आर हो जाएगा भाई संक्रामक। सीधा आप यहाँ लिख सकते हो। तो देखा आपने, आर स्वतुल्य है, संक्रामक है, लेकिन सममित नहीं है।
अब भाई सीधा आ जाओ आप प्रश्न नंबर पांच पे। सवाल एकदम वैसा ही है, बस भाई रिलेशन थोड़ा सा बदल गया है। यहाँ कह रहा है कि ए छोटा है बराबर है बी क्यूब से। अब अगर आपको सवाल नंबर दो याद है तो वहां पे लिखा हुआ था कि ए छोटा है बराबर है बी स्क्वायर से। तो सवाल एकदम वैसा ही है, जो आंसर स्क्वायर में आया था वही आंसर यहाँ क्यूब में आने वाला है। तो भाई यहाँ लिखोगे आप, यदि भाई दिया हुआ है कि ए छोटा है बराबर है बी क्यूब, तो क्या हम इस बात को ऐसे लिख सकते हैं कि ए छोटा है बराबर है ए क्यूब? तो भाई ऐसा हम नहीं लिख सकते हैं, जरूरी नहीं कि ऐसा हो। और अगर ऐसा नहीं है तो यहाँ आप मेंशन कर दो कि A comma B belongs to R but A comma A R को बिलोंग नहीं कर रहा है। अगर ए कामा ए आर को बिलोंग नहीं कर रहा है तो हमारा आर कैसा हो जाएगा, आर स्वतुल्य नहीं होगा, नॉट reflexiverelation. अगर ए और ए वाला रिलेशन नहीं ले रहा है तो स्वतुल्य नहीं होगा। दोबारा से आ जाओ भाई, यदि अगर लिखा है कि ए छोटा है बराबर है बी क्यूब, तो क्या इसे आप उल्टा लिख सकते हो ऐसे, बी छोटा है बराबर है ए क्यूब? तो भाई जस्ट उल्टा हम नहीं लिख सकते हैं, ये गलत हो जाएगा। और अगर हम उल्टा नहीं लिख सकते हैं तो यहाँ पे भाई लिख दो कि ए कामा बी आर को बिलोंग करता है परंतु बी कामा ए आर को बिलोंग नहीं कर रहा है। और अगर नहीं कर रहा है तो जो आर है वह सममित संबंध नहीं है। तो भाई यहाँ पूरा लिख दीजिए कि जो हमारा आर है वह सममित संबंध नहीं होगा। और अब भाई लास्ट में आ जाओ अपने संक्रामक संबंध पे। तो यदि ए छोटा है बराबर है बी क्यूब, तो यहाँ क्या लिखोगे, बी छोटा है बराबर है सी क्यूब। तो भाई क्या ऐसा हो सकता है कि ए छोटा है बराबर है सी क्यूब? तो भाई यहाँ पर जरूरी नहीं है कि ऐसा हो जाए, तो भाई यह चीज़ गलत है। और अगर यह चीज़ गलत है तो इसे आप ऐसे लिखोगे A comma B, B comma C R को बिलोंग करते हैं, तो ए कामा सी अगर आर को बिलोंग करता तो संक्रामक होता, लेकिन चूंकि बिलोंग नहीं कर रहा है तो यहां भाई लिख दो कि आर संक्रामक नहीं है। तो भाई लास्ट में आप क्या आंसर लिखोगे कि जो हमारा संबंध आर था वह ना स्वतुल्य है, ना सममित है और ना ही संक्रामक है।
अब भाई प्रश्न नंबर छः पे आ जाइए। कह रहा है कि कोई समुच्चय हमारे पास ए बराबर तीन अवयव है, एक, दो और तीन, और हमारे पास एक रिलेशन है आर बराबर एक कामा दो और दो कामा एक। तो भाई हमें यहाँ दिखाना है कि यह वाला संबंध स्वतुल्य नहीं है, संक्रामक नहीं है, लेकिन सममित है। तो भाई ध्यान दीजिएगा, अगर ए बराबर वन टू थ्री है तो अगर हमें स्वतुल्य करना हो तो भाई यहाँ लिख सकते हो आप, अगर वन टू थ्री ए को बिलोंग करते हैं तो भाई नियम कहता है कि एक कामा एक, दो कामा दो और तीन कामा तीन अगर आर को बिलोंग कर रहे हो तो आर स्वतुल्य होगा। अर्थात जितने भी अवयव होते हैं वो अगर हम समान समान लिख दें, एक कामा एक, दो कामा दो और तीन कामा तीन, अगर आर में है तो वह स्वतुल्य माना जाएगा। लेकिन भाई आर में ऐसा एक भी अवयव नहीं है, एक कामा एक, दो कामा दो और तीन कामा तीन नहीं है। अर्थात यहाँ भाई लिख सकते हो कि जो हमारा आर है वह स्वतुल्य नहीं है, क्योंकि भाई अगर ये बिलोंग नहीं कर रहा है तो स्वतुल्य नहीं होगा। अब भाई आ जाओ सममित पे। अब सममित में क्या है, एक जोड़ा आप उठा लो कोई, एक कामा दो अगर आर में है तो भाई इसका उल्टा दो कामा एक आर में है, ये आपको भाई चेक करना पड़ेगा। अगर एक कामा दो आर में है तो दो कामा एक भी आर में होना चाहिए, और भाई है भी, एक कामा दो भी है, दो कामा एक भी है। अगर ऐसा है तो आर क्या हो जाएगा, आर सममित संबंध है। तो भाई यहाँ पे क्या हो जाएगा, आर हमने लिख दिया सममित संबंध है। अभी आ जाओ संक्रामक पे। भाई संक्रामक में क्या नियम है देखिएगा, अगर एक कामा दो और दो कामा एक आर में है तो भाई ये दो और दो हटा दो, क्या बचेगा, एक कामा एक। तो भाई ये भी आर में होना चाहिए। अगर एक कामा दो और दो कामा एक आर में है तो एक कामा एक भी आर में होना चाहिए था। अगर ऐसा होता तो संक्रामक होता, परंतु ऐसा तो कहीं है नहीं। तो आप यहाँ साफ साफ लिख दो कि आर जो है वह संक्रामक नहीं है। तो भाई जो हमारा संबंध आर था वह स्वतुल्य और संक्रामक नहीं है, लेकिन सममित संबंध है। अब सीधा प्रश्न नंबर सात देखिए। हमारे पास भाई कोई कॉलेज है, वहाँ एक पुस्तकालय है जहाँ समस्त किताबों का एक समुच्चय है ए, और भाई वहाँ हमें एक रिलेशन दिया हुआ है x और y दो किताबों के बीच में। कह रहा है कि x और y में पेजों की संख्या समान है। भाई समान का मतलब है बराबर है। और भाई जहां पर भी बराबर का निशान आ जाएगा भाई आप तुरंत समझ जाओ वह तुल्यता संबंध होगा। वहां स्वतुल्य, सममित और संक्रामक तीनों ही संबंध होंगे, भाई फिक्स होता है। अब इसको भाई इस प्रकार से लिख सकते हो कि x और y में पेजों की संख्या समान है, अर्थात भाई x बराबर y हमें दिया हुआ है, अगर हम इनको पेज मान के चल रहे हैं तो, तो क्या आप इसको ऐसे लिख सकते हो x बराबर x? तो हम भाई लिख सकते हैं। अगर x बराबर y है तो उसे हम x बराबर x भी लिख सकते हैं। तो यहाँ आपको लिखना पड़ेगा कि x कामा y r को बिलोंग करते हैं और x कामा x भी r को बिलोंग करता है। अगर ऐसा है तो r क्या होगा, r स्वतुल्य संबंध है। यहाँ पे भाई स्वतुल्य हो जाएगा क्योंकि x बराबर y को हम x बराबर x भी लिख सकते हैं। दोबारा से भाई देखो, अगर लिखा हुआ है यदि x बराबर y तो क्या इसे आप y बराबर x लिख सकते हो? तो हम भाई लिख सकते हैं, बराबर में ऐसा हो सकता है। तो यहाँ पे लिखोगे कि x कामा y r को बिलोंग करते हैं और y कामा x भी r को बिलोंग करता है। अगर ऐसा है तो r क्या हो जाएगा, r सममित संबंध है। तो भाई r स्वतुल्य भी हो गया, r सममित भी हो गया। अब भाई तीसरे पे आ जाओ, यदि x बराबर y लिखा हो और भाई कहीं पे लिखा हो y बराबर z, तो क्या आप इसको x बराबर z लिख सकते हो? तो हम भाई लिख सकते हैं। अगर x और y बराबर है, y और z बराबर है, तो x और z तो बराबर होगा ही। तो इसको भाई कैसे लिखोगे कि x कामा y और y कामा z r को बिलोंग कर रहे हैं, तो अगर x कामा z भी r को बिलोंग करेगा तो क्या कहा जाएगा कि r जो है वह संक्रामक संबंध है। अब भाई ध्यान दीजिएगा, r स्वतुल्य भी है, सममित भी है और संक्रामक भी है। तो आप क्या लिख सकते हो कि r तुल्यता संबंध है। अगर भाई तीनों ही संबंध पाए जाएंगे तो उसे कहते हैं तुल्यता संबंध, इक्विवेलेंस रिलेशन।